तो आज हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। पहला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा टाइगर रिजर्व भारत का पहला डार्क स्काई पार्क बन गया है? Which tiger reserve of India has become India's first dark sky park? तो ये बना है हमारा पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकर विलक्कू निम्न में से किस राज्य में मकर संक्रांति पर आयोजित एक वार्षिक उत्सव है? Makar Vilakku is an annual festival held on Makar Sankranti in which of the following state? तो ये होता है केरल में। या तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ट्वेंटी नाइन्थ क्रिटिक चॉइस अवार्ड में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया? Which film has won the best film award at the twenty ninth critic choice award? तो ये थी ओपन हैमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह JANUARY को भारतीय थल सेना दिवस के सम्मान में मनाया जाता है। Indian army day is celebrated on fifteen JANUARY in honour of whom? तो ये मनाया जाता है जनरल के एम करियप्पा के सम्मान में। तो यही रिवीजन वाले क्वेश्चंस थे। किस महिला खिलाड़ी ने फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड 2023 जीता है? Which female player has won the FIFA best player award 2023? तो ये जीता है एटाना बोनमाती ने, यानी कि option C is right. एटेना एटाना बोनमाती ने फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड 2023 जीता है। इन्होंने पहली बार फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड जीता है। 16 JANUARY 2024 को फीफा द्वारा फीफा बेस्ट प्लेयर अवार्ड 2023 की घोषणा की गई। पुरुषों में लियोनेल मेसी जो कि अर्जेंटीना के हैं, इन्होंने आठवीं बार FIFA men's best player award जीता है। इससे पूर्व 2009, 2010, 2011, 2012, 2015, 2019, 2022 में इन्होंने ये अवार्ड जीता है। इससे पूर्व अक्टूबर में 2023 में एटाना बोनमाती और लियोनेल मेसी के लिए 2023 के लिए बैलन डी और पुरस्कार दिया गया। सेवेंटी फाइव एमी अवार्ड 2024 में निम्न में से किसने बेस्ट कॉमेडी सीरीज का पुरस्कार जीता? Who among the following won the best comedy series award at the seventy five Emmy award 2024? तो ये जीता है द बियर ने, यानी कि option D is right. Seventy five Emmy award 2024 the bear ने बेस्ट कॉमेडी सीरीज का पुरस्कार जीता है। अब जानते हैं एमी अवार्ड के बारे में। ये सेवेंटी फाइव क्रम का है। यह अवार्ड द बियर को बेस्ट कॉमेडी सीरीज का अवार्ड प्रदान किया गया है। इसकी शुरुआत 1949 को हुई थी। इसका आयोजन अमेरिका के लॉस एंजल्स में किया गया। टेलीविज़न अकादमी द्वारा दिया जाने वाला टेलीविज़न प्रोडक्शन पुरस्कार है।
प्रसिद्ध धनु यात्रा का संबंध किस राज्य से है? The famous Dhanu Jatra is related to which state? तो ये है रिलेटेड ओडिशा से, यानी कि ऑप्शन डी इज राइट. प्रसिद्ध धनु यात्रा का संबंध ओडिशा से है। दुनिया की सबसे बड़ी ओपन थिएटर के रूप में मानी मनाई जाने वाली प्रसिद्ध 11 दिवसीय छिहत्तरवीं धनु यात्रा ओडिशा से शुरू हुई। धनु यात्रा का आयोजन 15 JANUARY से 25 JANUARY तक होगा। धनु यात्रा बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। यह महोत्सव कृष्ण लीला पर आधारित है। इसमें कृष्ण और उनके मामा कंस की पौराणिक कथा दिखाई जाती है। अब जानते हैं उड़ीसा में मनाए जाने वाले अन्य उत्सवों के बारे में। रथ यात्रा, कलिंग महोत्सव, छाऊ महोत्सव, कोणार्क नृत्य महोत्सव, महाविश्वा संक्रांति। किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को दिसंबर 2023 के लिए ICC women's player of the month चुना गया है? Which Indian cricket player has been selected as the ICC women's player of the month for December 2023? तो ये चुना गया है दीप्ति शर्मा को, यानी कि ऑप्शन ए इज राइट, यानी कि दीप्ति शर्मा को दिसंबर 2023 के लिए ICC women's player of the month चुना गया है। ICC women player of the month दिसंबर के लिए दीप्ति शर्मा को चुना गया है, जो कि भारतीय खिलाड़ी हैं। और ICC men's player of the month December Pat Cummins को चुना गया है, इनकी शानदार गेंदबाजी के लिए। ये ऑस्ट्रेलिया के कप्तान हैं।